नमस्कार दोस्तों, आज अगर आप अपना एडवोकेट में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो उनके लिए आज का जो वीडियो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज का जो वीडियो है, मैं bar council of Uttar Pradesh में रजिस्ट्रेशन आप कैसे करा सकते हैं एडवोकेट के तौर पर, इसके बारे में बताऊंगा। जैसा कि आप साइट को देख रहे हैं, आपके सामने खुला हुआ है, तो इसमें आप डाउनलोड फॉर्म पर जो फॉर्म है उसको डाउनलोड करेंगे। इसके बाद फॉर्म डाउनलोड होने के बाद आपको ये फॉर्म मैंने डाउनलोड कर रखा है, आपको दिख रहा है जैसा कि ये आप पूरा फॉर्म डाउनलोड करके अपने पास रखेंगे, इसको फिल करना है। तो सबसे पहले आपको जो जैसा ये डिस्प्ले पर दिख रहा है, अपना नाम, पत, पिता का नाम, एक ऊपर फ़ोटो भी है जो कि आपको बार काउंसिल के मेंबर के द्वारा या फिर फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के द्वारा अटैच करके लगाना है। और जो आपका फ़ोटो है वो कोट टाई में होना चाहिए, बिना इसके फ़ोटो आपका वैलिड नहीं रहेगा, उस पर लिखा भी हुआ है। इसके बाद आपको अपना नाम, पता और जो भी डिटेल है, जहाँ हिंदी में लिखा है वहाँ हिंदी में फ़िल करनी है, जहाँ इंग्लिश में लगा लिखा हुआ है वहाँ इंग्लिश में फ़िल करनी है। फिर ये जो कुछ डी डी के डिटेल आ रहे हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो उसमें आपको फुलफ़िल करना है ये अपनी डिटेल, और एस सी है तो एस सी, जनजाति है तो जनजाति। इसमें कुछ ये एज का भी रिस्ट्रिक्शन है, अगर अड़तीस से पचास वाले हैं तो उनके लिए ये डी डी बनना है। बाकी अगर आप नया अप्लाई कर रहे हैं और आपकी एज अस्सी से पचास के बीच की नहीं है तो आप ये डी डी नहीं बनवाएंगे। इसी प्रकार ये नीचे एक है पचास वर्ष से अधिक सेवानिवृत्त, तो उनके लिए ये पंद्रह हज़ार का डी डी और एक्स्ट्रा बनेगा। बाकी ये अगर आप इसमें नहीं आते हैं तो ये डी डी आपके लिए नहीं है। इसी प्रकार ये आगे जो डिटेल आ रही है, आपको अपना फ़ोटो पेस्ट करना है और अपनी डिटेल भरनी है कैपिटल लेटर में। और ये जैसा कि छठवां पैरा जो है पैलेस ऑफ प्रैक्टिस डिस्ट्रिक्ट, तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है जहां आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं वहां ये भरना है। Suppose Agra court, Firozabad court, जो भी आपका कोर्ट लगता है, बुलंदशहर, जो भी है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वहाँ, और सबॉर्डिनेट कोर्ट जो भी आपका लगता है, जो भी आपकी तहसील है जहाँ आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो आपको फिल करनी है। आपकी डेट ऑफ बर्थ और ये सारी कॉमन डिटेल है, ये आप भर ही लेंगे। यहाँ आपके जो high high school, inter, B A, B com जो भी ग्रेजुएशन है, एल एल बी या फिर कोई अदर आपने क्वालिफिकेशन ले रखी है वो आपको फिल करनी है। और ये आगे आपको सिग्नेचर, जहाँ सिग्नेचर के कॉलम बने हुए हैं वहाँ आपको सिग्नेचर करना है। और ये ऑफिस यूज़ के लिए है केवल, और अगर आप बिजनेस या कुछ करते हैं ये सारा आपको बताना पड़ेगा। और ये घोषणा पत्र है जिसमें आपको अपना नाम, पिता का नाम, सारी डिटेल फिल करनी है और डेट, सिग्नेचर, ये सब। और जो आप देख रहे हैं ये चरित्र प्रमाण पत्र, ये किसी एडवोकेट से आप अपना बनवा सकते हैं जिसकी प्रैक्टिस दस साल से ऊपर की हो, या किसी मेंबर से।
जो भी बार काउंसिल का मेंबर है उससे आप अपना करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। ये ऑफिस यूज़ के लिए है। आगे ये ऑफिस यूज़ के लिए है। एप्लीकेंट को ये डिटेल दोबारा अपनी फिल करनी है, ये दोनों डिटेल फिल करनी है आपको दोबारा। कोई ज़्यादा टफ नहीं है। नाम, पता, डेट ऑफ बर्थ, अपना थाना, pin code, mobile number, photo ज़रूर आपको कम से कम पाँच फ़ोटो चाहिए होंगे कोर्ट टाइम में। इसके बाद इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन भी हैं। ये एक एफिडेविट भी लगेगा आपका, जिसमें ये कुछ पैरा है आपका नाम पता भर के, जैसे कि मैंने हाई स्कूल जो भी आपने टेंथ क्लास किस ईयर में किया है, इसी प्रकार इंटर किस क्लास में किया है। हाँ, इसमें एक चीज़ और आपको याद रखनी है, लास्ट का ये जैसे पैरा नंबर पंद्रह लिखा हुआ है विशेष कोई उल्लेख, तो अगर आपका रजिस्ट्रेशन कराने में एल एल बी पास करने में अगर कोई गैप है तो आपको उसका बताना पड़ेगा, आपका गैप क्यों हुआ है, आपने कोई तैयारी की है क्या है, तो वो भी आपको इसमें बताना पड़ेगा। ये इंस्ट्रक्शन है, आपको कितना शुल्क देना है और आवेदक का नाम हिंदी अंग्रेजी दोनों भाषाओं में एक हो। ये सारे इंस्ट्रक्शन आप पढ़ सकते हैं, कोई ज़्यादा वो नहीं है। मैं आपको डॉक्यूमेंट बता देता हूँ आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होंगे रजिस्ट्रेशन के लिए। लोगों की अधिकतर क्वेरी ये रहती है कि डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे। तो सबसे पहले तो आपको सारे डी डी बनवाने पड़ेंगे। डी डी के बाद आपको ये फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको जो सारी मार्कशीट हैं ओरिजिनल टेंथ से लेके एल एल बी तक की, वो सारी मार्कशीट आपकी ओरिजिनल जाएंगी लिफाफे में पैक होकर। ए फोर का साइज़ लिफाफ ए फोर साइज़ का लिफाफा रहेगा जिसमें कि आपको सारी मार्कशीट रखनी है फॉर्म के साथ डी डी लगाकर, और उनका एक एक्स्ट्रा सेट और लगाकर रखना है। मार्कशीट के बाद आपको एक I D रखनी है जिसमें आप आधार कार्ड, वोटर I D, कुछ भी अपनी एक I D form के साथ आपको लगानी है। इसके बाद आपको अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो उसकी डिग्री चाहिए होगी, अगर डिग्री नहीं है तो प्रोविजनल डिग्री चाहिए होगी। इसी तरह से आपको एल एल बी में भी डिग्री चाहिए, अगर डिग्री नहीं है आपके पास तो उसकी प्रोविजनल डिग्री चाहिए। इसके बिना आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आप कराइए अपना रजिस्ट्रेशन और अपना व्यवसाय प्रारंभ कीजिए।